श्राइणैं ऎर्ट-टटा कनुट जो है जो है जो एक्रिमेंट होगा किसान और वैँपारी चैशंद में उसे बतातौ आप आप समझ जाएंगे सारे उसके बाद कुछ बताने की जरूद ने पड़िए उस धारा तीन में लिखा है कि किसान के और व्यापारी के बीच में जो एक्रिमेंट होगा उसमें ये लिखा जाएगा नमबर एक किसान को अपनी जमीं पर कौन सी फसल उगानी नमबर दो उस फसल का great क्या होगा standard क्या होगा और उसकी quality क्या नमबर तीन उस फसल को उगानी के लिए जो बीच होगा जो खाद होगा जो कीटना शक होंगे जो मशीनरी होगी जो तकनिक होगी उसे वो व्यापारी जिसके साथ स लिखा जाएगा, इसकी कीमत क्या होगी, जो फसल हुगाएगा, जब फसल पक्के तियार हो जाएगी, तो किस कीमत पर व्यापारी खरे देगा, ये भी लिखा जाएगा, साथ में ये भी लिखा जाएगा, कि इस फसल की कितनी बार चेकिंग होगी, तो बहुते समय, फसल जब कानूर के इसाब से पूरे देश की जमीन पूरे देश की जो किसाना पूरी फसल खरीद रखता है पहले उस पर फिर्दी बनता अब इशेल चल कमोडिटी जैक यानि आवश्यक वस्वातिर नियम से वो बैरिकेट हटा दी यानि कि जो एक लगा रखा था बैरियर कि इससे जादे नहीं कर सकते लिमिट लगा रखा रखती लिमिट वो खतम कर दी इसका मतलब व्यापारी जितनी चाहे फसल खरीद के अपने गोदाम में रख सकता है अब मानिये कि जब पूरी फसल किसान से व्यापारी के घर चली गई तो अब थोड़ा से पीछ आईए 2013 में इस सरकार ने संसद ने एक कानून बनाया था इस देश के करीब लोगों के लि चावल दो रूपे किलो गेहूं और एक रूपे किलो मोटा अनाज देना था अब मैं आप से सवाद पुस्ता हूं अब समझें आपको से जब सारा अनाज व्यापारियों के पास चला गया सरकार के पास कुछ नहीं है तो सरकार इन 82 करोड़ लोगों को कहां से नाज पहले तो यह बता हो ओगा इसका मतलब जो 82 करोड़ कशलों करेब जो 82 करोड़ करीब सरकारी मदद पर निर्भरता वो खतम हो गया मतलब आप कह रहे हैं कि किसानों के ख़लाब 12 करोड़ वै खतम, बाचलाग राशन की दुकानों में कुछ रोजगार भी मिलता होगा, खतम, अब इसके बाद, आब आ जाईए, कि जब किसान को सारी चीजें, जो खाद भी है, बीज भी है, कीटना शक भी है, मशीन भी है, टक्निक भी है, वो व्यापारी जिससे समझोता हुआ, वो ही देगा, तो जो व्यापारी ये काम करते हैं, कोई खाद भेस्ता है, कोई बीच भेस्ता है, कोई मशीन भेस्ता है, कोई जो पैस्टिसाइड भेस्ता है, वो व्यापारी खतम, तो आपने व्यापारी खतम कर दिये, करीब मजदूर खतम कर दिये, और किसान को आपने बंदक बना दिया मस्दूर बना दिया गुलाम बना दिया कैसे अम मैं बता दो जब किसान की जमीन पर agreement हो गया तो किसान चाहा कर भी अपनी जमीन से एक भुट्टा माना मक्का बोई हुई है मक्का से एक भुट्टा तोड़के नहीं खा सकता आज की तारिक में तो जाओ मक्का से ए कि नहीं दस बीस पचास जितने भुट्टे तोड़के खाने खाओ खुब सेक हैं रिष्टेदारों को भी ले जाओ साथ में गन्ना अगर वो रखा है एक गन्ना नहीं खा सकता क्यों कि व्यापारी से समझोता है अगर एक गन्ना टूट लिया तो फिर उसके बाद मैं सकता ऐसे कानून का क्या करूंगा और इस कानून ने व्यापारी खतम कर दिया इस मसदूर खतम कर दिया और jätte मैं किimmis किसान को इतनी भी महलत नहीं दी गई आज की तारिक में तो किसन दूरर से जा के तीक मिला तो आ सो वहां से ले-ले- वहां मिला ने मिला तो हमासे ले-ले- खाद हे बीच अपनी मर्ची से ले सकता इसके बाद भी किशन शैền का इसका मतलब यह हुआ कि चंद व्यापारी के हाथ में पूरा देश जाने वाला, और जब व्यापारी के साथ में समझाता हो गया, तो कोई बैंक भी किसान को लोन नहीं देगा, कोई भी बैंक, इसका मतलब यह हुआ, इसका मतलब यह हुआ कि अगर उससे पैसा चाहिए, किस स किसान है अपनी ही जमीन उसी व्यापारी को बेचने पर मजबू हो जाएगा अब थोड़ा से पीछे जाओ आप आपको लेकर जातों 1947 से पहले क्या था इस देश में जो साहुकार होते थे वह ऐसे ही करते थे किसान को ब्याज दिया और वह प्याज क्या उमत पैसा दिया वह इतना ब्याज ब्याज पर ब्याज भयाज ब्याज फर ब्याज किसान की Ti grasp गिजर जाती थी करजा नहीं उतरता था और सारी जमीन जो साहुकार कहाँ प्याई चली जाती देखो और नए उसमें देखो ध्रमेंदर जी की गुलामी देखो और अगर पढ़ना हो तो वह बनेगा उसके बाद में अपनी ही जमीन पर गुलाम बन जाएगा यह इस कानून का परणाम जो आगे तक नेजर आता है इसलिए इसलिए यह कानून पूरे देश को तभा करने वाला अब एक चीज हो रहेगी उसे भी बता दो जो मद्यमवर के लोग जो आज रोटी खा रहे हैं जब व्यापारी सारा अनाज अपने कुरदामा में बंद कर लेगा तो वो जो आज उसने लिया जिस दाम पर उससे 6 गुना, 7 गुना, 8 गुना दाम पर बेचेगा तो जो मद्दमवर के लोग जो घरों में बैठे हैं अगर उनको बाहर आना चीज़ सांदोलों में उनको आज जो आना आज